हेलो एवरीवन, मैं हूँ Gurmeet और कुक विद Gurmeet में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Bounty बार, जो कि coconutbarfi और chocolate का एक अमेजिंग सा कॉम्बिनेशन होता है और ये बहुत ही इजी recipe है। इसे हम ओनली थ्री इंग्रेडिएंट से बनाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए होगा खोपरे का बूरा, condensed milk और chocolate कंपाउंड। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेंगे एक बाउल और बाउल में डालेंगे हम दो कप खोपरे का बूरा और दो कप खोपरे के बूरे के साथ हम डालेंगे एक कप condensed milk या मिल्क मेड। तो रेशो ध्यान रखिए, दो कप खोपरे का बूरे में एक कप condensed milk. इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस recipe में ना हमें मिल्क पाउडर की ज़रूरत है, ना ही क्रीम और ना ही शुगर पाउडर। तो आप condensed milk को इसमें अच्छे से मिक्स कर देते हैं। देखिए इसकी बाइंडिंग भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। ये देखिए। तो अब हमें इसकी बर्फ़ी बनानी है। तो लेते हैं एक बॉक्स और बॉक्स में सबसे पहले हम लगा लेंगे ये बटर पेपर और फिर हम ट्रांसफ़र करेंगे ये खोपरे का बूरा और condensed milk का पेस्ट। और अब इसे हम इक्वली इसमें स्प्रेड कर देंगे। तो पूरे बॉक्स में हमें इक्वली स्प्रेड करना है, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं होना चाहिए। और अब इसे हम एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। और एक घंटे बाद हम जब फ्रिज से निकालेंगे तो ये देखिए अच्छे से सेट हो चुकी है हमारी बर्फ़ी। ये बॉक्स को थोड़ा सा लूज़ आउट करेंगे इस तरह से ताकि हमारी जो बर्फ़ी है इजीली डीमोल्ड हो सके। और ये देखिए अब ये जो बटर पेपर है इसे हम निकाल देते हैं और इसे कट कर लेते हैं। वैसे आप मन चाहे शेप में कट कर सकते हैं, लेकिन हमें इसे Bounty बार बना रहे हैं तो इसे इस तरह से हम कट करेंगे। और जो इसके कॉर्नर्स हैं इसको आप थोड़ा सा राउंड शेप दे सकते हैं। और अब chocolate रेडी करते हैं। तो इसके लिए हमने पहले एक बर्तन में पानी गर्म करेंगे, उसके ऊपर एक बॉल और रखेंगे और जिसमें कि हम डालेंगे chocolate कंपाउंड। Chocolate कंपाउंड को थोड़ा काट के डालेंगे ताकि ये इजीली मेल्ट हो जाएगी। ये chocolate कंपाउंड थोड़ा लाइट कलर का है, इसलिए इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ये डार्क कलर के चोको चिप्स। ये ऑप्शनल है, आप ओनली chocolate कंपाउंड या ओनली चोको चिप्स के साथ भी इसे बना सकते हैं। और अब हमें इसे मेल्ट करना है। तो उबलते पानी में हम इसे मेल्ट करेंगे, गैस को कर देंगे बंद और पाँच मिनट के लिए हम इसे मेल्ट होने देंगे।
और पाँच मिनट के बाद देखिए ये chocolate कितने अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और इसका कलर देखिए कितना अच्छा हो गया है। तो इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, पूरी तरह ठंडा नहीं करना है, सिर्फ दो मिनट ठंडा होने देंगे। और उसके बाद जो हमने ये coconutbarfi बनाई है इसको इसमें डिप करेंगे और फॉक की हेल्प से जो एक्स्ट्रा chocolate जितनी भी है वो हम निकलने देंगे। इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लें और नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से इस पे डिज़ाइन बना देंगे। इसी तरह से सारी चॉकलेट्स बना लेंगे हम और इसे एक घंटे तक फ्रिज में रखेंगे। और एक घंटे फ्रिज में रखने के बाद ये chocolate सारी हमारी रेडी है। नाइफ़ से जो एक्स्ट्रा chocolate है उसे फिनिशिंग दे देंगे, वो निकाल देंगे और ये रेडी हो चुकी है हमारी bounty बार। बहुत ही इजी recipe है, तो ज़रूर बनाइएगा, बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और देखते रहिए कुक विद Gurmeet.